दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम Dr HARI SINGH है और मैं एक हड्डी रोग विशेषज्ञ हूँ और हम आज बात करेंगे ऑस्टियोआर्थराइटिस के बारे में। दोस्तों ऑस्टियोआर्थराइटिस को गांव की भाषा में बाई भी बोलते हैं। ऑस्टियोआर्थराइटिस चालीस साल की उम्र के बाद बड़ी कॉमन बीमारी है और ये मतलब पुरुषों की तुलना में महिलाओं में ज्यादा कॉमन रहती है। तो हम आज बात करेंगे ऑस्टियोआर्थराइटिस क्या होता है, क्या इसके लक्षण है, क्या इसके उपचार है। दोस्तों अब हम बात करेंगे ऑस्टियोआर्थराइटिस के लक्षणों के बारे में। इसमें पेशेंट के घुटनों में दर्द रहता है, पेशेंट के घुटनों में सूजन रहती है, पेशेंट उठने बैठने में दिक्कत रहती है और पेशेंट की जो डेली एक्टिविटीज है उसमें पेशेंट को दिक्कत रहती है। पेशेंट उकड़ू नहीं बैठ पाता, पेशेंट सीढ़ी चढ़ने पेशेंट को दिक्कत रहती है। जब ये सारी लक्षण पेशेंट लेके हमारे पास आता है तो हम पेशेंट को देखते हैं तो पेशेंट के देखो जो एक बार जो देखने में पेशेंट के नॉर्मल अपने दोनों घुटने सीधे रहते हैं ऐसे, और जो ऑस्टियोआर्थराइटिस का मरीज होता है उसके ये घुटने यूं हो जाते हैं, इसको हम बोलते हैं वेरस डिफॉर्मिटी। ये इसके कॉमन डिफॉर्मिटी होती है ऑस्टियोआर्थराइटिस में। इसके बाद जो दूसरा काम है, हम पेशेंट के एक्सरे करवाते हैं, weight bearing x ray. Patient के खड़े होके एक्सरे करवाते हैं, उससे पता लगता है कि पेशेंट के जो घुटनों में जो गैप है वो कितना कम हो गया। और जब वेट बेयरिंग एक्सरे में हम देख के पता लगाते हैं कि पेशेंट के जो ऑस्टियो जो Arthritis है, जो ऑस्टियोआर्थराइटिस है वो माइल्ड है या सीवियर है, उसको हम ग्रेडिंग कर लेते हैं। जब पेशेंट के अगर माइल्ड ऑस्टियोआर्थराइटिस होता है या पेशेंट के Arthritis होना शुरू होता है तो हम पेशेंट को पेन किलर देते हैं, कुछ मल्टीविटामिन और कैल्शियम देते हैं और एक कसरत जिसको हम बोलते हैं क्वाड्रिसेप्स एक्सरसाइज, ये सिखाते हैं उसको। क्वाड्रिसेप्स एक्सरसाइज को हम ऐसे आप ऐसे समझ सकते हो जैसे आपने घुटने अपन बेड के नीचे पैर लटका के पैर को हम सीधा करके उसको थोड़ी देर हवा में रखो और मतलब टेन वन से टेन तक गिनती बोलो। ऐसे आप सुबह शाम आधा आधा घंटे करोगे तो उससे क्या होता है, हमारी जो क्वाड्रिसेप्स मसल होती है वो मजबूत हो जाती है और हमको पेन में राहत मिलती है। दूसरा, अगर पेशेंट अगर ऑस्टियोआर्थराइटिस सीवियर ऑस्टियोआर्थराइटिस है तो फिर जब पेशेंट खड़ा नहीं हो पाता या पेशेंट के घुटने बिल्कुल जाम हो गए तो उस कंडीशन में हम पेशेंट हम करते हैं टोटल नी रिप्लेसमेंट, जिसको हमारे सामान्य भाषा बोलते हैं घुटना बदलना पड़ेगा इसका। तो घुटना बदलते हैं और घुटना बदलने में भी ऐसे बहुत सारे मरीज ऐसे होते हैं उनको लगता है कि घुटना बदलने के बाद दिक्कत रहेगी, तो ऐसी बात नहीं, पेशेंट घुटना बदलने के बाद पेशेंट अपना डेली एक्टिविटीज की काम कर पाता है। तो दोस्तों ये था सारा ऑस्टियोआर्थराइटिस के बारे में। हम ऐसे ही मेडिकल के और भी वीडियो बनाते रहेंगे और यदि आपको मेडिकल रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी दिक्कत है तो आप हमें नीचे comment कर सकते हैं और हमें बता सकते हैं, हम आपकी हेल्प करेंगे।